क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ मच्छर काटते समय फट क्यों जाते हैं मतलब कि ये आपका खून तब तक क्यों चूसते रहते हैं जब तक कि उनका पेट फट कर खून बाहर ना निकल जाए तो आखिर क्यों ये इतना खून पी जाते हैं क्यों ने फट कर मरना पड़ता है दरसल मच्छरों के शरीर में एक सेंसर लगा होता है जो उन्हें बताता है कि उनका पेट कितना भरा है लेकिन कभी-कभी ये सेंसर काम नहीं करता जिससे ये इतना खुन चूस लेते हैं कि इनका पेट ही फट जाता है एक रिसर्च में पाया गया है कि मुर्गियां जैसे जैसे बड़ी होती है वैसे वैसे उनके अंडे का साइस भी बढ़ता जाता है देखो जब मधुमकी हमें काटती है तो उसका डंक इस तरह से हमारी स्किन में फस जाता है जिसके बाद उसकी मौत हो जाती है वैसे कि आपको CT बजाना आता है कमेंट करके जरूर बताना